Hello guys, welcome to Success Key 98। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Successkey98 में। आज हम बात करेंगे इतिहास में उस ऐसे शासक का जिसका नाम बहुत ही विख्यात रहा है। जी हाँ, मराठों के साम्राज्य की बात करूंगा मैं आज। और जो मराठों के साम्राज्य का संस्थापक था वो थे शिवाजी। जी हाँ, जिनकी ये तस्वीर आप देख रहे हैं, ये थे शिवाजी। और इन्होंने, इनका जो जन्म हुआ था, ये बता दूं कि ये छः अप्रैल, छः अप्रैल उन्नीस सौ, सोलह सौ सत्ताईस ईस्वी, जी हाँ, छः अप्रैल सोलह सौ सत्ताईस ईस्वी को इनका जन्म हुआ था। कहाँ पे? तो ये शिवनेर दुर्ग जो कि जुनार के समीप है और ये महाराष्ट्र में पड़ता है। जी हाँ, इसलिए नोट कीजिएगा ये क्वेश्चन को। तो चलिए आज देखते हैं आज का जो हमारा क्विज है वो क्या कहता है। उससे पहले जो इन बच्चों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले और क्विज में हमारे साथ बने रहिए, ताकि जो आने वाले एग्ज़ाम के सिनारियो हैं सारे, जितने भी क्वेश्चन है वो हम आप तक लेकर पहुंच रहे हैं। तो आप हमारे साथ बने रहिएगा वीडियो के लास्ट तक। तो देखते हैं ये सारे क्वेश्चन कौन-कौन से एग्जाम में इंपॉर्टेंट है, तो मैं बीच में बताता रहूँगा आपको। तो चलिए हम सबसे पहले क्विज शुरू करते हैं क्योंकि काफ़ी देर हो चुकी है। ये देखिए, पहला सवाल है कि इनमें से कौन शिवाजी साम्राज्य की राजधानी है? रायगढ़, राजस्थान, मुंबई या दिल्ली? तो बच्चों मैं आपको बता दूं कि इसका जो आंसर है, अगर आपको आंसर पता है ना तो आप नीचे जाके कमेंट कर सकते हो, कोई इशू नहीं है। आप जितने भी बच्चे हैं हमारे साथ जुड़िए इस क्यूज़ में। और ये क्यूज़ देखिए, हो सकता है कि लाइव नहीं आ रहा हो पर लाइव से कम भी नहीं है, ठीक है। तो जितने आप देखें और एक वीडियो को शेयर कर दीजिएगा ताकि दोस्तों तक आपके जा सके। तो देखिए इसका आंसर है ए, यानी कि रायगढ़, ठीक है। Which of these was the capital of Shivaji kingdom? तो आंसर है रायगढ़, ठीक है, याद रखिएगा। और ये रायगढ़ कब हुआ था? तो सोलह सौ छप्पन ईस्वी में इसे शिवाजी ने रायगढ़ को अपनी राजधानी बनाया था। ओके, नोट कीजिएगा बच्चों, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। ये क्वेश्चन पूछता है एसएससी में और रेलवे में तो खासकर बहुत सारे क्वेश्चन पूछे हैं। और मैं एक चीज़ बता दूं कि जो लड़के, जो बच्चे यूपी पुलिस और बिहार पुलिस की तैयारी कर रहे हैं, उन सब के लिए भी सारे के सारे क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, बहुत ही ज़्यादा, ठीक है। तो उनको भी अगर आप चाहें तो शेयर कर सकते हैं वीडियो को, ठीक है। उन तक ये वीडियो पहुंचाएं, उनका भला करें, ठीक है। उन लोगों का जो बहुत ही मेहनत करके यूपी पुलिस और बिहार पुलिस या किसी भी पुलिस क्षेत्र की नौकरी पाते हैं, ठीक है बच्चों। चलिए तो इसी के साथ हम अगला क्वेश्चन देखते हैं कि शिवाजी ने जीवन की प्रारंभिक कार्यस्थली कहाँ थी? Where was the initial work place of Shivaji life? Malwa, Bijapur.
अहमदनगर, सतारा। चलिए तो आंसर अगर आपको पता है बच्चों तो ज़रूर आंसर कीजिएगा। इसका आंसर मैं वेट कर रहा हूँ, दस सेकंड का टाइम दे रहा हूँ आपको, जल्दी से कमेंट कीजिए नीचे जाके कमेंट बॉक्स में। और जो बच्चे जुड़ रहे हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, ठीक है, और वीडियो को शेयर कर दीजिएगा दोस्तों को अपने। चलिए तो शिवाजी के बारे में थोड़ा कुछ जान लेते हैं। इनका जन्म तो मैंने बताया आपको कि सिक्स अप्रैल सोलह सौ सत्ताईस ईस्वी को शिवनेर दुर्ग में हुआ था, ठीक है। इनके पिताजी थे, उनका नाम था, क्या नाम था बच्चे? तो उनका नाम था शाहजी भोसले। क्या नाम था उनका? शाहजी भोसले। जी हाँ, याद रखिएगा नाम, ठीक है। और उनकी जो माता रानी थी उनका नाम था तुकाबाई। क्या नाम था उनका? तुकाबाई। याद रखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन पूछता है, इसलिए मैं आपको बीच में कुछ ऐसे क्वेश्चन दूंगा जो कि इस क्यूज़ में अभी तक नहीं दिए गए होंगे किसी भी क्यूज़ में, ठीक है बच्चों। तो चलिए वो उन सब छोड़ते हैं, पहले इसका आंसर देखते हैं कि जो इनकी राजधानी थी, मतलब where is the initial work place of Shivaji, तो वो था बच्चों मालवा। जी हाँ, मालवा जो है अभी मध्य प्रदेश के क्षेत्र में पड़ता है, पहले वो पूरा महाराष्ट्र का ही रीजन हुआ करता था मालवा। तो याद रखिएगा, आंसर है इसका मालवा। ओके, चलिए अगला हमारा सवाल है बच्चे कि मराठों का, मराठों में राष्ट्रवाद की भावना भरने में महत्वपूर्ण भूमिका किसने निभाई है? मराठों में राष्ट्रवाद की भावना भरने में महत्वपूर्ण भूमिका किसने निभाई है? तो ऑप्शन है आपके दादाजी कोंडदेव, जीजाबाई, गुरु रामदास या नामदेव। ठीक है, तो ये चार ऑप्शन है आपके पास। अगर आंसर पता है तो जल्दी से जल्दी नीचे जाके कमेंट कर सकते हैं आप, ठीक है, अन्यथा वेट करें, दस सेकंड के अंदर आपको इसका भी आंसर दे दिया जाएगा। ठीक है बच्चों, चलो तो मैं एक चीज़ और बता दूं कि जो शिवाजी के गुरु थे वो थे कोंडदेव। ओके, ये नाम रखिएगा कोंडदेव, उनका नाम था क्या? कोंडदेव। मैं बीच-बीच में ऐसे क्वेश्चन बताता रहूँगा जो कि आपके एग्जाम से भी रिलेटेड होगा। ये क्वेश्चन पूछ सकता है, उनके जो, अ, गुरु थे उनका नाम था कोंडदेव, ठीक है। ये कोनाडे लिखा हुआ है यहाँ पे, कोंडदेव ये है, दादाजी कोंडदेव उनका नाम था। ओके, ये इनके गुरु थे। ठीक है बच्चों, तो चलो इसका आंसर देखते हैं। इसका आंसर है सी, यानी कि गुरु रामदास। जी हाँ बच्चों, इसे सी है ऑप्शन आंसर इसका। मराठों में राष्ट्रवाद भरने की जो क्षमता रखी थी, महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी, वो थे गुरु रामदास। ओके बच्चों, और एक चीज़ मैं बता दूं कि जो इनका शिवाजी का जो विवाह हुआ था वो साई बाई, इनका नाम था साई बाई निम्बालकर। इन्होंने 1640 ईस्वी में उनसे विवाह किया था मराठी धर्म के अनुसार। ठीक है, चलिए ये क्वेश्चन याद रखिएगा। उनका नाम क्या था बच्चे? साई बाई। ठीक है, साई बाई उनका नाम था निवालकर। ओके, पूरा नाम था साई बाई निवालकर। चलो ये क्वेश्चन है, उनकी वाइफ का नाम था, ये पूछ सकता है। ठीक है, चलो इसी के साथ हम अगला सवाल देखते हैं बच्चे। सोलह सौ सोलह सौ छियालीस ईस्वी में शिवाजी ने सर्वप्रथम किस किले पर अधिकार किया? चलो इसका आंसर आप लोग प्लीज़ कमेंट करें। तोरण, रायगढ़, जाबली या कोंकण। चलिए बच्चों, अगर आंसर पता है तो ज़रूर आंसर कीजिएगा। सोलह सौ छियालीस ईस्वी की बात हो रही है, ठीक है। तब वो अपने रायगढ़ को राजधानी नहीं बना पाए थे तब तक, क्योंकि सोलह सौ छप्पन ईस्वी में रायगढ़ को अपनी राजधानी बनाया था उन्होंने, ठीक है। और 1640 की बात करूं तो उनकी शादी हुई थी, तो ये क्वेश्चन है कि 1646 की, ठीक है। तो देखो उसके बीच का मैं एक थोड़ा सा कहानी बता दूं कि उन्होंने उन्होंने अपने उन्होंने अपने सैन्य अभियान के अंतर्गत 1644 ईस्वी में शिवाजी के शिवाजी ने प्रथम सर्वप्रथम बीजापुर के तोरण नामक पहाड़ी किले पर अधिकार किया था। 1644 में इन्होंने इस तोरण नाम के किले पे आक्रमण किया था, ठीक है। तो ये जो क्वेश्चन, सॉरी सोलह सौ छियालीस में, सोलह सौ छियालीस I think ये है, ठीक है। In sixteen forty six which fort was the first to be captured by Shivaji, तो वो आंसर है बच्चे आपका ए तोरण, ठीक है। चलिए आंसर आपका क्या, ए तोरण। अगला सवाल देखते हैं बच्चे। क्वेश्चन है कि 22 जून 1665 को पुरंदर की संधि किसने किनके बीच संपन्न हुई थी? तो शिवाजी औरंगजेब के बीच, शिवाजी जयसिंह के बीच और शिवाजी शाइस्ता खान के बीच या शिवाजी जसवंत सिंह के बीच। तो चलिए इसका आंसर यहाँ पे खुद आ चुका है एक्चुअली। तो आंसर है बी, यानी कि शिवाजी और जय सिंह के बीच सोलह सौ, ठीक है, पैंसठ ईस्वी में इनकी बीच हुई थी। चलिए ओके, अगला क्वेश्चन है कि शिवाजी औरंगजेब के दर, आगरा के दरबार में कब उपस्थित हुए थे? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। शिवाजी औरंगजेब के आगरा वाले दरबार में कब उपस्थित हुए थे? तो आंसर कीजिएगा, इसका आंसर बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मैं बता दूं कि ये वाक्य है, शिवाजी ने औरंगजेब ने औरंगजेब शिवाजी को औरंगजेब ने मई सोलह सौ सड़सठ ईस्वी, जी हाँ सड़सठ छाछठ सड़सठ ईस्वी में जयपुर भवन में कैद कर लिया था, जहां से वे 16 अगस्त सोलह सौ सड़सठ ईस्वी में उन्होंने वहां से भाग निकले थे। ठीक है, उन्होंने सड़सठ, यानी कि आंसर जो है आपका बी, सॉरी इसका आंसर गलत है, इसमें 1660 नहीं है, सोलह सौ छाछठ सड़सठ है, यानी कि ठीक है ये रॉन्ग है इसका आंसर बच्चे, यहाँ पे देखिएगा आंसर ये गलत आ रहा है यहाँ पे। ठीक है, तो ये जो है आंसर बी नहीं होगा यहाँ पे, इसका आंसर होगा सोलह सौ सिक्सटी सेवन। ठीक है, वो सोलह सौ छाछठ से सड़सठ तक वहाँ पे बंदी थे, तो सड़सठ में वो वहाँ से फरार हो गए थे। आंसर सी है इसका, नोट कीजिएगा, यहाँ पे आंसर कुछ मिसप्रिंट हुआ है। चलिए अगला हमारा सवाल है बच्चे, ये इसके बारे में बता दूं कि मात्र तिरपन वर्ष की आयु में तीन अप्रैल 1680 को शिवाजी की मृत्यु भी हो चुकी थी। ठीक है, सिर्फ तिरपन साल के थे और ये 1680 में इनकी मृत्यु हो गई थी। ठीक है, इतना नोट कीजिएगा। चलिए अगला हमारा सवाल है बच्चे कि शिवाजी को राजा की उपाधि किसने प्रदान की? बीजापुर के शासक, अहमदनगर के शासक या औरंगजेब ने या महाराजा जय सिंह ने? तो चलिए आपको आंसर पता है तो नीचे जाके कमेंट कर सकते हैं। देखिए क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, जो बच्चे फॉर्म डाले हुए हैं यूपी पुलिस बिहार पुलिस की, वो प्लीज़ नोट करें सारे क्वेश्चन, क्योंकि ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। और SSC cgl में भी जीके में हिस्ट्री पूछा जाएगा। जी हाँ बच्चों, और इनफैक्ट ग्रुप डी में, रेलवे के ग्रुप डी का जो एग्ज़ाम होने वाला है, टेक्नी-, टेक्नीशियन का भी होने वाला है, लोको पायलट का भी, तो उन सब की तैयारी में लगे रहें, क्योंकि वहाँ हिस्ट्री के क्वेश्चन रहते हैं और अच्छा खासा वेटेज होता है। ठीक है, जीके में पूछ देगा, ठीक है, जीके कुछ क्वेश्चन आपको आ, हो सकता है कि मुगलों से पूछ दें, शिवाजी से पूछ दें, या फिर उसके बाद के उत्तर, तो जितने भी क्वेश्चन होंगे वो हम आपके पास लेकर आएंगे अपने इस वीडियो के माध्यम से। बस हमारे साथ आप लोग बने रहिएगा। ठीक है, चलिए तो इसका आंसर बच्चे मैं बता दूं, इसका आंसर है सी, यानी कि औरंगजेब ने। जी हाँ बच्चों, औरंगजेब ने शिवाजी को राजा की उपाधि दी थी। आंसर है सी, याद रखिएगा। देखिए ये क्वेश्चन थोड़ा इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। शिवाजी ने 1670 ईस्वी में किस किले को जीतकर उसका नाम सिंहगढ़ रखा था? सिंहगढ़ रखा था, याद रखिए सिंहगढ़। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो कोंडाना, सलहनेर, सलहेर या पुरंदर या रायगढ़। तो ऑप्शन अगर आपको पता है आंसर तो नीचे कमेंट जरूर कीजिएगा बच्चे जाकर।
चलिए फटाफट आंसर कीजिए अगर आंसर पता है तो। और कुछ मैं बातें बताता हूँ शिवाजी के बारे में आपको कि जो शिवाजी थे वो बीजापुर के सुल्तान ने अपने योग्य सेनापति अफजल खान को सितंबर सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में शिवाजी को पराजित करने के लिए भेजा, पर शिवाजी ने अफजल को, अफजल पे विजय हासिल करके उसकी हत्या कर दी थी। ये सोलह सौ पैंसठ में की बात है, ठीक है, ये सोलह सौ पैंसठ की बात है। उन्होंने अफजल खान को, अफजल खान के सेनापति को और अफजल खान को दोनों को मार के बीजापुर पे भी अपना आधिपत्य जमाया था। चलिए, तो खैर ये बातें बीच-बीच में मैं आपको क्वेश्चन देता रहूँगा, बताता रहूँगा शिवाजी के बारे में, क्योंकि ज़्यादा क्वेश्चन हम लेकर नहीं आ सकते हैं हर वीडियो में, टाइम का भी कंजेशन देखना पड़ता है हमें, ठीक है। तो चलिए इसका आंसर है बच्चे, इसका आंसर है ए कोंडाना, ठीक है, नोट कीजिएगा, कोंडाना है इसका, उसका आंसर, और सॉरी कोंडाना है इसका आंसर, ठीक है, ए है आंसर। चलिए बच्चों, अब अगला सवाल है हमारा, शिवाजी ने, शिवाजी से पहले गुरिल्ला यानी कि छापा मार कहते थे युद्ध पद्धति का इस्तेमाल किसने किया था? चलिए तो अब बताइए इसका आंसर। महावा, महावत खान ने, महाराणा प्रताप ने, मालिक अंबर ने, या उपरोक्त इनमें से किसी ने नहीं? तो शिवाजी ने सबसे पहले गुरिल्ला जो है छापा मार युद्ध पद्धति का इस्तेमाल किया था। उनसे पहले अगर कोई जानते हो इस, उनका नाम तो ज़रूर बताएं आप। चलिए इसका आंसर बच्चे कमेंट कीजिएगा, तब तक मैं कुछ और इनसे रिलेटेड कुछ बातें बता दूं आपको कि जो शिवाजी ने दरबार में मराठी भाषा को सबसे ज़्यादा उपयोग में लाने की कोशिश की थी अपने दरबार में। जी हाँ, और शिवाजी की जो सेना के तीन प्रमुख महत्वपूर्ण भाग थे वो एक था पागा सेना, सिलाहदार और पैदल सेना, ठीक है। पागा सेना किसे कहते थे? जिसमें घुड़सवार सैनिक होते थे और वो स्थायी रूप से नियमित रूप से रहते थे। सिलाहदार जो थे वो अस्थायी घुड़सवार होते हैं, और जो पैदल सेना थी वो तो पैदल सेना ही होती जो आर्मी होती है। तो ऐसे इनके तीन सेना की टुकड़ियाँ थीं, ठीक है बच्चों। तो चलिए अब इसी के साथ इसका आंसर देखते हैं यहाँ पे। चलिए इसका आंसर है सी, यानी कि मलिक अंबर ने। जी हाँ, मलिक अंबर ने, इन्होंने इनसे पहले जो शिवाजी से पहले गुरिल्ला जो वार होता है, ठीक है, छापा मार वार कहते हैं इसको, इसकी युद्ध पद्धति को अपनाया था मलिक अंबर ने। ओके, अगला हमारा सवाल है कि शिवाजी ने कब छत्रपति की उपाधि धारण कर अपना राज्याभिषेक करवाया? तो बच्चे कब इन्होंने अपना राज्याभिषेक करवाया? तो देखिए मैंने आपको बताया कि हाँ, आंसर कमेंट कीजिए अगर आंसर आपको पता है तो। जी हाँ, जी हाँ, ज़रूर कीजिए आंसर कमेंट। आप करते रहिए बच्चों, जो कमेंट कर रहे हैं मुझे अच्छा लग रहा है कि बच्चे हमारे साथ जुड़े हुए हैं और वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। देखिए नोटिफिकेशन नहीं जा रहा है वीडियो पे, तो रिक्वेस्ट रहेगा आप सभी से कि आप लोग प्लीज़ प्लेलिस्ट में जाके क्विज़ को अटेंड ज़रूर करें, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट हैं सारे के सारे क्वेश्चन जो कि एग्ज़ाम में आ सकते हैं और आए हुए भी हैं साथ ही साथ। चलो, तो इसका आंसर है बच्चों डी, यानी कि जून सोलह सौ चौहत्तर में। ठीक है, शिवाजी ने कब छत्रपति की उपाधि, उपाधि जो है वो अपने राज्याभिषेक में करवाया था? तो सत्रह सौ, ए, सोलह सौ चौहत्तर ईस्वी में। ओके, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। छत्रपति शिवाजी कहा जाता है इनको। अभी तक मैं शिवाजी बोल रहा था क्योंकि ये क्वेश्चन आने वाला था आगे। ठीक है, तो इसलिए अब हम इनको छत्रपति शिवाजी के नाम से जानेंगे, क्योंकि इन्होंने सोलह सौ चौहत्तर ईस्वी में इन्होंने अपना जो एक उपाधि ली थी वो थी छत्रपति की। ठीक है, और एक चीज़ नोट कर लीजिएगा यहाँ पे कि शिवाजी ने मुगल व्यापारिक केंद्र सूरत को, यानी कि जो आज की डेट में गुजरात में है, उन्होंने दो बार लूटा था इसे। ठीक है, एक कब? जब सोलह सौ चौंसठ ईस्वी में और एक सोलह सौ सत्तर ईस्वी में। इसके बाद उन्होंने सोलह सौ चौहत्तर ईस्वी में अपने नाम के आगे छत्रपति का एक छत्रपति की उपाधि धारण कराई और अपना राज्याभिषेक करवाया। ठीक है बच्चों, चलिए तो इसके साथ हम देखते हैं अब अगला सवाल। क्वेश्चन है कि काशी के किस प्रसिद्ध विद्वान ने शिवाजी का राज्याभिषेक करवाया था? तो वो काशी के ही कोई पंडित थे, तो उनका नाम था श्री श्री गंगा भट्ट ने। जी हाँ, याद रखिएगा, श्री गंगा भट्ट ने। तो बच्चों ये इस क्वेश्चन को नोट कीजिएगा, श्री गंगा भट्ट द्वारा अपना राज्याभिषेक करवाया। मूल रूप से गंगा भट्ट महाराष्ट्र का एक सम्मानित ब्राह्मण था, ठीक है, जो लंबे समय से वाराणसी, जो कि काशी कहा जाता था उस समय, वाराणसी में रहते थे। ठीक है बच्चे, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है यहाँ से। और शिवाजी को औरंगजेब ने सोलह सौ सड़सठ ईस्वी में कैद कर लिया था उसके बाद। ठीक है, तो थोड़ा सा इम्पोर्टेंट है क्वेश्चन का नंबरिंग है जो देखिएगा, मैं बताता रहूँगा आपको वैसे। ठीक है, और उसके बाद है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, वो क्या कहता है बच्चे कि शिवाजी का अंतिम सैन्य अभियान निम्न में से कौन सा है? कर्नाटक अभियान, सलहमेर, सलहेर अभियान, पहाल अभियान या कोंडाना अभियान। तो चलिए, अगर आपको आंसर पता है बच्चे तो ज़रूर कमेंट कीजिएगा। इस चार ऑप्शन में आपके पास है एक कोई ना कोई आंसर, तो देखिए प्लीज़ वीडियो में बने रहिए लास्ट तक, क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। और जो बच्चे अभी तक नहीं जुड़े हैं हमसे वो प्लीज़ जुड़ जाएं और क्विज़ को अटेंड करें। जी हाँ बच्चों, क्विज़ ज़रूर अटेंड करें। तो चलिए इसी के साथ मैं इसका आंसर बता रहा हूँ। इसका आंसर है बच्चे ए, यानी कि कर्नाटक अभियान। जी हाँ, कर्नाटक अभियान जो था इनका अंतिम सैनिक अभियान था बच्चे, ठीक है, याद रखिएगा। और मलिक अंबर जो थे वो क्या थे, अभी मैंने बताया आपको, मलिक अंबर जो थे शिवाजी के कर व्यवस्थापक थे, यानी कि टैक्स ऑफिसर थे उस समय के, ठीक है। शिवाजी ने रसीद द्वारा, रसीद द्वारा माप की व्यवस्था के स्थान काठी और मानक छड़ी का प्रयोग किया है, ठीक है, याद रहेगा आपको, काठी और मानक छड़ी का प्रयोग किया है। चलिए अगला सवाल है बच्चे कि शिवाजी के राजनीतिक गुरु एवं संरक्षक कौन थे? तो अभी हम लोगों ने क्या पढ़ा था, दादाजी कोंडदेव के बारे में पढ़ा था, ठीक है। तो आंसर है बच्चे दादाजी कोंडदेव, बी, ओके। चलिए क्वेश्चन 14 है कि शिवाजी ने 1670 ईस्वी में किस किले को जीतकर सिंहगढ़ नाम रखा था? तो ये क्वेश्चन शायद रिपीट हो चुका है। इसका आंसर है बच्चे कोंडाना, ठीक है। चलो ज़्यादा टाइम नहीं देंगे इस पर क्योंकि ये क्वेश्चन रिपीट हो गया है। और ये हमारा आज का सवाल है कि Shivaji used which language in his house of emperor, तो वो आंसर मैंने आपको बताया कि वो था मराठी। जी हाँ, शिवाजी ने अपने दरबार में सबसे ज़्यादा इस्तेमाल करने वाली जो भाषा थी वो मराठी थी, ठीक है, जो कि आज महाराष्ट्र में सबसे ज़्यादा बोले जाने वाली एक भाषा है, ठीक है बच्चों। तो देखिए आज के लिए इतना ही था। हमारे साथ वीडियो में बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और वीडियो को देखिए शेयर कर दीजिएगा अगर आप लोगों ने अभी तक शेयर नहीं किया हो तो। वीडियो को लाइक कीजिएगा और साथ ही साथ Successkey98 के प्लेलिस्ट में जाकर आप जो इससे पुराने क्विज़ हैं उस सबको अटेंड कीजिएगा। मेरे कहने का मतलब है कि देखिए नोटिफिकेशन नहीं जा रहा है, इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि आप सभी क्विज़ को अटेंड कीजिए। एग्ज़ाम बहुत नज़दीक है और उसके लिए आप सभी को all the best, bye bye, take care.